तो प्रीवियस पार्ट में हमने देखा luo feng ने एंशिएंट सिविलाइजेशन का कैबिन डोर डिस्कवर कर लिया था। अब आगे luo feng उस कैबिन डोर के अंदर जाता है और कुछ दूरी पर जाने के बाद उसे एक कैबिन हॉल दिखाई देता है जो कि 20 मीटर वाइड और 8 मीटर डीप होता है। और जैसे ही वो कैबिन हॉल में एंटर करता है तो उसे लार्ज अमाउंट में व्हाइट क्रिस्टल्स फ्लोर पर गिरे दिखाई देते हैं। इतने सारे व्हाइट क्रिस्टल्स को एक साथ देखकर luo feng को अंदाजा हो जाता है कि जितने भी व्हाइट क्रिस्टल्स पावर हाउसेस ने फाइंड किए हैं वो सब यहीं के हैं। फिर वो इमीडिएटली सारे व्हाइट क्रिस्टल्स को काउंट करते हुए अपने बैग में रखने लगता है। तब उसका टोटल 289 होता है, यानी कि अब luo feng के पास टोटल 289 व्हाइट क्रिस्टल्स थे, जिन्हें पाकर luo feng नर्वस और हैप्पी होता है और कहता है अर्थ के सारे पावर हाउसेस ने टोटल 42 व्हाइट क्रिस्टल्स ही फाइंड किए हैं और किसी पावर हाउसेस के पास अगर कोई हिडन क्रिस्टल भी होगा तो उन्हें मिलाकर भी टोटल 60 क्रिस्टल्स ही हो सकते हैं। और तो और अर्थ के स्ट्रॉन्गेस्ट पर्सन एल्डर होंग के पास भी ओनली 10 व्हाइट क्रिस्टल्स ही हैं, लेकिन मैंने तो एक साथ 289 व्हाइट क्रिस्टल्स फाइंड कर लिए हैं। फिर वह कहता है मैंने तो इधर अभी फ्रंट कैबिन डोर को ही क्रॉस किया है और मुझे एक साथ इतने सारे व्हाइट क्रिस्टल्स मिल गए हैं। अगर मैं और आगे जाऊंगा तो न जाने मेरे लिए और क्या क्या सरप्राइजिंग ट्रेजर हो सकते हैं। इतना कहकर वो आगे बढ़ता है और कुछ दूरी पर जाने के बाद उसे एक इंटरसेक्शन दिखाई देता है जहाँ से टू वेज निकल रहे होते हैं, एक लेफ्ट और एक राइट। तभी luo feng लेफ्ट साइड वाले रास्ते को देखता है जहाँ पर उसे वॉल दिखाई देती है और उसी वॉल पर कई सारे पंचेस के निशान भी दिखाई देते हैं, जिन्हें गौर से देखने पर उसे पता चलता है कि वो टोटल 9 पंचेस हैं और उन्हें देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था कि वो पंचेस ह्यूमंस के होंगे। तभी थोड़ा और आगे बढ़ने पर luo feng को वहाँ पर एक डेड बॉडी दिखाई देती है जो कि वॉल के सामने हाफ झुकी हुई होती है। उसे देखकर luo feng अपने क्वांटम कंप्यूटर से स्कैन करता है, तभी उसे पता चलता है कि वह डेड है। उसके बाद luo feng उस डेड बॉडी को नीचे से ऊपर तक ऑब्जर्व करता है। इसी बीच उसकी नजर डेड बॉडी की आईज से जाकर मिलती है और वह बहुत ज्यादा डर जाता है क्योंकि उस डेड बॉडी को देखकर ही काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग और स्कैरी फीलिंग्स आ रही थी। जिसके बाद luo feng खुद को काम करता है और एक डीप ब्रेथ लेकर कहता है वो आगे से ऑब्जर्वेशन के दौरान किसी भी डेड बॉडी के साथ आई कांटेक्ट करने से बचेगा। इतना कहकर वो आगे बढ़ता है और 300 मीटर की दूरी पर चलने के बाद उसे एक हाफ ओपन डोर मिलता है। वो उसी डायरेक्शन में साइलेंटली आगे की तरफ स्टेप्स लेता है जहां फिर से उसे कैबिन हॉल दिखता है जो कि 10 मीटर डीप और 200 मीटर वाइड था। जब luo feng उस कैबिन हॉल में एंटर करता है तो उसे फिर से डेड बॉडीज दिखाई देती हैं, लेकिन इस बार एक डेड बॉडी नहीं बल्कि 6 डेड बॉडीज होती हैं, जहां पर luo feng उन सभी को ऑब्जर्व करके एग्जामाइन करता है। तभी उसे फर्स्ट और सेकंड डेड बॉडी जो कि उसने फर्स्ट कैबिन हॉल की वॉल के सामने ऑब्जर्व करी थी उसी की तरह लग रही थी। फिर वह थर्ड डेड बॉडी के पास जाता है जो कि ह्यूमन शेप की तरह थी और वह 6 मीटर टॉल थी और उसे देखकर ऐसा लग रहा था मानो उसकी स्किन टर्टल सेल से बनी हो। उसके बाद वो फोर्थ डेड बॉडी के पास जाता है जो कि बाकी डेड बॉडीज से दिखने में थोड़ी ठीक थी और वो पूरी तरह से अर्थ ह्यूमंस की तरह लग रही थी। फिर वो फिफ्थ डेड बॉडी के पास जाता है जो कि कॉपर कलर की थी और ऐसा लग रहा था मानो वह कॉपर से ही बनी हो। फिर वह 6th dead body के पास जाता है जो कि केवल 2 मीटर ही टॉल थी और उसे देखकर ऐसा लग रहा था मानो उसमें बस बोन्स ही बची हो और उस डेड बॉडी की बोन सरप्राइजिंगली गोल्ड की थी और उसके हेड पर एक हॉर्न भी था, जिससे यह पता चल रहा था कि वह अर्थ के ह्यूमन से बिल्कुल ही डिफरेंट है। अब लास्ट डेड बॉडी को भी काउंट करके वहाँ पर टोटल 7 डेड बॉडीज थी और इन्हीं 7 डेड बॉडीज में से केवल एक ही ऐसी डेड बॉडी थी जिसकी बस गोल्डन बोन्स ही बची थी। बाकी 6 dead bodies completely undamaged condition में थी और उन 6 डेड बॉडीज को देखकर ऐसा लग रहा था मानो कि वह कॉफिन के अंदर जिंदा हो। जिसके बाद luo feng कहता है, अगर ये सभी एक ही समय पर डेड हुए तो इनमें से गोल्डन बोन वाली डेड बॉडी ही काफी समय पहले की होगी। फिर वह कहता है, समय एक पावरफुल वेपन है, लेकिन इतने लंबे समय के बाद भी ये डेड बॉडीज गुड कंडीशन में कैसे हैं? आखिर ये किस प्रकार की डेड बॉडीज हैं जो कि अभी तक डिकम्पोज नहीं हुई है? उसके बाद वह हॉल में चारों तरफ देखता है और कहता है, यह हॉल पूरी तरह से एम्प्टी है, बस फ्लोर और रूफ के फॉर्म में कवर्ड है और ऐसा लग रहा है जैसे यह किसी बैटल की वजह से हुआ है। तभी luo feng की यह बात सुनकर वहाँ एक आवाज उसका जवाब हाँ में देती है और जिसके साथ ही डार्क हॉल में रोशनी हो जाती है। तभी हॉल के बीचों बीच एक ब्लैक वर्चुअल ह्यूमन अपीयर होता है जो कि बस 1.45 मीटर ही टॉल होता है और जिसके हेड पर 2 हॉर्न्स होते हैं और उसकी आईज ब्लड रेड होती हैं। वह luo feng से कहता है, luo feng तुम आखिरकार आ ही गए। इतना कहते ही उसकी ब्लड रेड आईज खुशी से भर जाती हैं। जिसके बाद luo feng उसे देखता है और मन ही मन में सोचता है, इन स्ट्रेंज लोगों को अर्थ लैंग्वेज भी आती है और तो और यह मेरा नाम भी जानता है। फिर वह वर्चुअल ह्यूमन luo feng से कहता है, मैं तुम्हारा इंतजार 50,000 सालों से कर रहा हूँ। फिर वह अपने हेड को हिलाते हुए कहता है, तुम ह्यूमंस बहुत ही ज्यादा वीक हो और मुझे 50,000 साल लग गए एक परफेक्ट ह्यूमन को ढूंढने में। ये सुनकर luo feng शॉक्ड हो जाता है और उससे कहता है, क्या यह एंशिएंट रून 50,000 वर्षों से यहाँ पर है? जिस पर वर्चुअल बीइंग luo feng से कहता है, हाँ तुमने सही अनुमान लगाया। तभी luo feng उससे 6th dead body की तरफ इशारा करते हुए कहता है, क्या यह डेड बॉडीज भी 50,000 साल पहले की हैं? जिस पर वह वर्चुअल ह्यूमन luo feng को हाँ कहता है। तभी वह virtual human 6th dead body को देखता है और अपना सर हिलाते हुए luo feng से कहता है, ये सभी इस यूनिवर्स के पीयरलेस फिगर्स हैं और ये सभी अनडाइंग एग्जिस्टेंस भी हैं और तो और समय भी इनके सामने कुछ भी नहीं और डेथ के बाद भी इनकी डेड बॉडीज हमेशा के लिए अनडाइंग ही रहेंगी। और यहाँ पर वो वर्चुअल ह्यूमन luo feng से यह कहना चाह रहा था कि वो डेड बॉडीज जब जीवित थी तब अपनी कल्टीवेशन के पीक पर पहुंच गई थी और काफी ज्यादा पावरफुल बन चुकी थी और इनकी लाइफ तब तक एंड नहीं हो सकती थी जब तक कोई पावरफुल फिगर इन्हें मार ना दे। और अब जब ये मर चुके हैं तो इनकी बॉडीज नॉर्मल ही रहेगी, वो कभी भी डिकेड या खत्म नहीं हो सकती। उसके बाद वो कहता है, हमारे एल्डर्स वॉर में मारे गए थे इसलिए उनके डिसाइपल्स ने अपने एल्डर्स को ट्रिब्यूट देने के लिए उनके साथ ही बरिड होने की सोची और वो सभी 6 डेड बॉडीज हमारे एल्डर्स के सम्मान में उनके डिसाइपल्स की हैं। फिर वो luo feng को कहता है तुम मेरे साथ आओ ताकि तुम भी अपने एल्डर को सम्मान दे सको। जिसके बाद luo feng उस वर्चुअल ह्यूमन के साथ जाने लगता है और सोचता है ये वर्चुअल ह्यूमन मुझे 50,000 वर्षों पूर्व मरे हुए एल्डर को रिस्पेक्ट देने को क्यों बोल रहा है। लेकिन luo feng यहाँ पर इतना समझ गया था यह वर्चुअल ह्यूमन उसे कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा। जिसके बाद वो वर्चुअल ह्यूमन luo feng को अंडरग्राउंड हॉल में लेकर जाता है जहाँ पर उसने अपने एल्डर की डेड बॉडी को रखा था। तभी वो luo feng की तरफ देखकर कहता है अभी तुम बहुत कंफ्यूज हो गए। जवाब में luo feng उसे हाँ कहता है। फिर वो वर्चुअल बीइंग luo feng को अपना नाम बताते हुए कहता है मेरा नाम Babata है। जिसके बाद वो luo feng से कहता है कि वह आर्कियोलॉजिकल रूल नंबर 9 के जैसा ही एआई है। फिर वो luo feng को बताता है कि एआई के भी डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स होते हैं। फिर वह कहता है अर्थ की सारी टेक्नोलॉजीज बेकार हैं क्योंकि वो एआई को डिस्कवर नहीं कर सकती, लेकिन आर्कियोलॉजिकल रूल नंबर 9 वाला एआई एक रियल एआई है। फिर वह कहता है मैंने कल्टीवेशन के थ्रू अपने एआई के पीक लेवल को अचीव कर लिया है और मुझ में ह्यूमंस की तरह सारे इमोशंस भी हैं और तो और मैं अपनी स्ट्रेंथ को ह्यूमन की तरह भी बढ़ा सकता हूँ। यह सब जानकर luo feng काफी शॉक हो जाता है और पूरी तरह से कंफ्यूज होते हुए यह सोचता है एआई एक सिस्टम ही तो है, लेकिन सिस्टम होते हुए भी वह ह्यूमन की चीजों को कैसे कर सकता है। तभी Babata उसे कहता है मेरी पहले बॉडी भी हुआ करती थी, लेकिन कई सारी बैटल्स फाइट के बाद वह तबाह हो गई और मैं बस एआई फॉर्म में ही रह गया हूँ। तभी वो अपने एल्डर की डेड बॉडी को वहाँ लाता है जो कि क्रिस्टल कॉफिन से कवर्ड होती है, जिस कारण वहाँ का टेम्परेचर काफी ज्यादा लो हो जाता है और luo feng को भी ठंड लगने लगती है। लेकिन तभी वह एआई Babata अपने एल्डर को देखकर
रोने लगता है। यह देखकर luo feng और भी ज़्यादा
कंफ्यूज हो जाता है कि एक एआई मशीन रो कैसे सकती है। यह सब Babata जान लेता है और वह गुस्से से luo feng को नी बेंड करके अपने मास्टर को रिस्पेक्ट देने को कहता है। फिर वह अपनी आंखें बंद करके अपने आप को काम डाउन करके luo feng को बताता है मेरे एल्डर युनमो प्लेनेट के मास्टर हैं और तुम युनमो प्लेनेट के एक डिसाइपल हो। तभी luo feng Babata से क्वेश्चन करता है अगर ये युनमो प्लेनेट के मास्टर हैं तो इनका नाम ह्यूयान बो होगा। जिस पर Babata उसे कहता है हाँ हमारे मास्टर का नाम ह्यूयान बो है। तभी luo feng Babata से कहता है ये मेरे भी मास्टर हैं क्योंकि मैंने इनकी लीगेसी ली है।
और फिर वह कॉफिन के सामने 3 बार झुककर
युनमो प्लेनेट के मास्टर ह्यूयान बो को ट्रिब्यूट देता है। फिर Babata luo feng से कहता है तुम अगर मेरे एल्डर के डिसाइपल बनोगे तो तुम फ्यूचर में युनमो प्लेनेट के मास्टर भी बन सकते हो। यह सुनकर luo feng फिर से कंफ्यूज होकर सोचता है मैं कैसे डेड फिगर का डिसाइपल बन सकता हूँ। तभी Babata luo feng के इस कंफ्यूजन को जान लेता है और वह उसे कॉन्फिडेंटली कहता है मेरे एल्डर अनडाइंग बीइंग थे और 6000 एरा यानी 60 मिलियन ईयर्स तक जीवित थे और वो इस वास्ट यूनिवर्स के मोस्ट पावरफुल फाइटर थे। फिर वह कहता है अगर यहाँ बैटल नहीं होती तो वो आज यहाँ होते और अभी इस यूनिवर्स में कई सारे अनडाइंग बीइंग हैं जो कि 100 मिलियन ईयर्स से जीवित हैं। और इसी के साथ यह पार्ट यहीं पे खत्म होता है।